नमस्कार प्रेक्षकार्णों मी स्रुष्टिकीते तुम्हा सर्वान सक्दी स्वागते डिजिटल प्रभात मदे प्रेक्षकार्णों आज अपन रुदे रोगावर जेकाही परियाई उप्चा रुपलब्दा आहे तैविशाई चर्चा करना रहोत आणि आविश्यावर चर्चा करना सठी आज अपले स्टूडियो मदे आलेले आहेत पूना प्रिवेंटेव काडियोलोजी सेंटर चा संचालिका डॉक्टर जोट्स ना पाटिल मैडम आणि प्रसिद्धर उदेरोग तद्य डॉक्टर अमित सीनकर सर्ग तर तुम्हा दोगा बहुत आहे जसा जंक फूर्चा खाना आहे कि वहां वेड़ी आवड़ी जेवांजे बायलोजीकल क्लॉक मेंटेन करत नाहे याच्या मुले ये नार विटामिन ची कही कम तरता सेल विटामिन डी कमिये बीट्वेल कमिये फुली कसिड कमिया हे अनुवम्शिक्ता हा एक तल कारणेबुद घटक आहे आणि एक्जेक्ली आता वहे कारण राहिलेलस नाही है करन पुर्वी हाँ वयाशी रिलेटेड आजर समझला जाईचा परन्तु आजकल तरुन लोकांच मदे ही तितकत्स अपलेला हार्ट अटेक्स प्रमान वाडताना दीसता है एक्जेक्ली या म SEP, E-SMR, ACT या सरके जे उपचार आहे तिया आछा यहा रुगणा नाक्की जालेला दिसतो आणि एक्जेक्ली या सगया चावरोबर ख्यातनाम रुदयरोग तद्न्य डॉक्टर अमित सिंकर सरही तरुन अनि प्रतिभंदात्म उपचार पद्धति आहे तीचे काराची गर या पर यही उप्चरन सा नेमका फाइदा कसा होतो। या गुष्टीन करता कुटले मेजरेवल पारामेटर्स नाही है। या पर या पर यही उप्चरन सा नेमका फाइदा करता है। या पर यही उप्चरन सा नेमका फाइदा करता है। अपन या परियाई उप्चरन बदल एक एक करून भगोयात या ACT के वाँ केलेशन नावाची एक ट्रीटमेंट आहे। ही modern medicine मदे heavy metal poisoning करता जगा मदे सर्वत्र मन्यप्राप्त ट्रीटमेंट आहे। पन या ट्रीटमेंट सा रुदयावर्ती काई उप्योगोतों का या करता अजुन रिसर्च सालू है। ता करता पुर्वी TACT नावाची एक ट्रायल गेना तली होती। तो त्या TACT ट्रायल मदे या ट्रीटमेंट नी सद्या फार्सा काई फाइदा होतना असला है। तरी सुद्धा तेच्या मोने नुकसान काई नहीं यहोड़तरी नक्की ता ट्रायल मदे दिसला है। तो अपन लॉजिकल रीजनिंग काई असुशक्त है थोड़ा जानून गया है। किलेशन नेम का काय करता है। अपले शर्या मदे जे लेड कैडमियम सर्के हेवी मेटल्स असता है। यहला किलेशन नी ते अपले शर्यातना काणून टकने दिता। तो बॉडन मेडिसिन मदे एक गोश्टनक्की महितिया है कि लेड सरक्या धातुन मुळे अपले रख्तवायनें मदे नविन ब्लोकेज़ेस हाँ शक्तात। तो यह ब्लोकेज़ेस टायना करता है अपले शर्यातना हेवी मेटल्स दानपर गर जेसा है। तो यह हेवी मेटल्स अपला शर्यात यहतात कुटून तो आता है जिकाई इंडस्ट्रियालाइजेशन जालेला है इन्वान्मेंटल पॉलूशन वाड़ता है बरत सट ट्राफिक जो काई वाड़ता है तो यहातना टायर्स मनना कैडमियम नावचे दातू हावे मदे यहता तस लेड़ पार्टिकल्स सद्या हावे मदे भरपूरा है तो तो यह अपले खानात ना अपले श्वासात ना कुटून ना कुटून आपले शर्यात जात असता पन अन्फोर्चुनेटली तेचा मेजर्मेंट कुणी करत नहीं तामोने तेचा मोने नकड़त कुटे तरी ब तरी सुद्धा अमी बराच वहला आश्यापेशेंस मदे सिग्निफिकंट क्रिटिकल ब्लोकेजेस बगतो तो कदाचित या ब्लोकेजेस ची कारण ही अनकन्वेंचनल रिस्वाक्त ससू शक्ताथ तो जर या हेवी मेटल्स मोने एखा देला ब्लोकेजेस तायर हो तस्तील त कराचि ते हेवी मेटल्स अपले शर्यातना काडून टाकले मुळे नविन ब्लोकेजे सोने ची प्रक्रिया आपन थांबाव शक्तो आणि इंडिरेक्टली कराचि तेसा रुदयावरती चांल पद्धती नी परिणाम हो तसावा तो ही एक प्रकाची ट्रीट्मेंट जाली दूसरा ECP नवाची एक ट्रीट्मेंट है जेचा मदे अपला रुदयाचा गती प्रमाने जायला रुदया अकुंचन पाउता और प्रसरेंड पाउता तेचा बरोबर तेचा साथी नी तेला टैक करून अपला शर्यातील रख्त पुरोटा जो है हाँ रुदयाची डायव रख्त पुरावटा वाडवता यहन शक्क्या नहीं है फॉर मेडिकल रिजन्स अशा पेशेंट्स ना ECP ची ट्रीट्मेंट डेउन डेफिनेटली फायदा होतो है USFDA नी पड मान्य के लेला है तो ECP चा ट्रीट्मेंट नी अपन ब्लोकेजेस चा आजु-बाजु चे कोला रख्त पुरावटा वाडवडाज सा प्रहत्न डेफिनेटली करू शक्तो तरसाच तिसरी जी ट्रीट्मेंट है USMR, USMR चा फुल फोम है एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल शोक्वेव मायकाडियल रिवस्कुलराइजेशन एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल मिंजे शर्या चा भायर मिं कंप्लेटली नॉन इन्वेसिव ट्रीट्मेंट है शोक्वे मिंजे एक्समर्य अपन साउन्द वेव्स अपले रुदया वर्ति तेचे बोमबार्डिंग करतो जेने करून मायकाडियल रिवस्कुलराइजेशन मिंजे रुदया चा स्नायून मदे नविन बारिक केस वायने तयार करना क्याला नियो वैस्कुलराइजेशन असा मन्ताथ तो या साउन्द वेव्स चा बोमबार्डिंग निविन बारिक केस वायना रुदयां चा स्नायू मरे तयार होने चे शक्याता आस्ते ता बारिक बारिक जालेला केस वायनान मनना रक्त पुरोटा सुद्रूड या करता ECP ची मदत होते और याज कोलाटरल्स हेवी मेटल्स चा डिपोजिट्स मुए बंद पडूने मनुन ACT चा तेच्चा करता फैदा हो शक्तो तो या तीनी ट्रीक्मेंट्स अपकोस योग्य ता पदतिने सिलेक्टेड पेशेंट्स करता सेचा फैदा होतो असा नहीं क अधिक केस वाएना कि कोलाटरल्स तायर हुन तैस्ट उदूरू थे उन रुदायाचा प्रोठा वाडवनाचा परहतना करना या या ट्रीक्मेंट्स नी अपलेला डेफिनेटली मदत हो शकते आनी मैदम मतս सरणडी मूलतां नुलेक Keysा invarioplasty grip Schul rates सर्जरी गीत करा मेंगिक्स प्रतिबंधत्म्रों कुपचर में ड्रीक्स में हैं तरिपन तुम्हें उपचार घ्योँ शकता परन्तु जह हुआ काही बड़ा हार्ट अटक यह तो काही कारण नेंजोग्राफी होते है गरे आणि मग पेशन्ट परियाई व्यवस उपचार पद्धती चोधाला सुरू करता आणि मग एकड़े एता कि मग अहे चामधे तस अत सर्मंटले की सिलेक्शन ओफ पेशन्ट इस मोस्ट इंपोर्टन कारण एक्जैक्ली हाजा उपचार पद्धतियत में यहां प्रतिबंधात्मक उपचार पद्धतिया है चिवाय यहां प्रतेक वड़ी हार्ट अटक आल्या नंतरस टीट्मेंट गया असन आई है कि माला डा सर्जरी कराला सांगीतला जातो तेमां एक सेकेंड ओपिनियन घेन कुप गरजेचा आहे करन प्रतेक वड़ी हां सर्जरी केला नंतरस पेशन्ट बराओ तो आसा ही कई नहीं है बर्याच आउंशी आपन यहां सर्जरी टालू पन चकतो परन्तु एक्जैक्ली कोंट्या पे तड़ी नँ एंजियो प्लास्टी बाइपास करन गरजेचा आसता तेमां तेफ़ त्या आप जेख पाई जे आसा सरला ही आमें देता स्तु आणि सब्सक्राइब तुम्हीं मगाशी बोलतान ना एंजाइना यहां चाली रुगड़ा नमा इतना स्तकी हाट अट अट अटक अटते वरती वजन ठेवेला सरक włos डगाड़ धेवला सरका दाब जाल से एसपेसिली कुखुलै शिरं केलां अंतर अशाप्रकार चे तक्रार यह क्रू रोर्श knowsit पुड़ी चा बजुला चीट करा रेते असर नसुन एक देला डावय खन्देला डावय हाताला कि वा पाठी तई अशय प्रकर्ची कड़ियो शकते विश्राम के लनांतर जर जर पणा जानवता सेल तो जर पणा अपले बेंबी पासुन ते अनुवती परिंत पुड़ी चा बाजुला अथ्वा पाठी चा बाजुला कुटला एरिया मद यह शकतो आणि तो विश्राम के लानंतर दर कमी होता सेल तैसार ताहा तरास अंजयना असनाचे चांसेज जासती है तो हां अंजयना जाएला रुदायाला रखता पुरवटा कमी होता होतो तो उदार रणते जावेला ब्लोकेजस्ची संक्या ब्लोकेजस्ची सिवेरिटी ही 15 तके पि आणि अचानक एके दिश्ची जावेला या ब्लोकेज वर सा पत्र थर फाटून तयावरती रखताची उठड़ी तयार होते तो तेचमोय रखतवाईनी अचानक पूरणा पने शंबर टके बंदा होते आणि मा तयावेला रुदायां चा स्नायून ना मोठा डामेज होतो तो या परिश्ची जा अपन हार्ट अटाक असे मांटो तयावेला या वेदना आक्यावा अंजयनाचा जो डिस्कमफट आहे हा अती तीवरते ने होतो कि वा तया बरोबर आडिश्चनाल सिम्टम जासके इश्वास गयला तरास होना खूब जास्ती घाम एना कि वा एख़ जीव सुद्धा जाऊ शकतो तयाम अक्यूट हाट अटाक आला अंतर यूजवली अंजयोप्लास्ती के वा आउश्दा देऊंती रक्ताची उठड़ी विरगळवने हे पार महत्वाच अस्त तो ही एक सिचुएशन आहे जेचा मदे अपलेला कन्वेंशनल ट्रीक्मेंट् जीकाए प्रेवेंट्टीव ट्रीक्मेंट्स असता है पेशंट्स स्टेबिलाइज जाला नंतर कि वा भविश्याद पुना तरास होने ता करता अजा कॉंप्लिमेंटरी अल्टरनेटिव योग्योता ट्रीक्मेंट्स बरोबर अधिशनल मदद करना करता आपन जणनना हाट फेलियर कि वाँ काईड़या का रेस्ट हे हाट अटक बरुबर सार्खत सायास वाट पंड हाट अपले हाट चे प्लंबिंग सिस्टिम ता प्रावलम है कि जिकड़े रक्त पुरोटा रुधायाचे स्नाइउन परेंत पोतो दसतो तो यचा मदे अड़ थाला मु के बंदा पड़ताद ता परिस्थितिला अपन काडिया करेस्ट मंटो कि वहां काई केसेस मदे हाट बीट खूब जस्ती फास्ट होते अणि अनियमित होते तो ता केस मदे जरी हाट बीट सालू असली तरी हाट से इफेक्टिव कॉंट्राक्शन होतने सो ता केसी स्मरे सुधा काडिया करेस्ट थो हो सकतो अफ्कोर्सर अमक्चा काणन मदे हार्ट अटाक है एक कारणंट अचसर आसू शकता पर्ण हार्ट अटाक वेतरिकत तो इतर ही काई यह पैद्टी कारणाइद दो स्वास गुद्गर ले मुझे एलेक्ट्रिक शोक लागले मुझे पॉजनिंग इतर अनेक आप्वे शुद्धा कारेश्ट हो शकत हो सो हार्ट अटक हे एकमेव कारण नसुन एक कारण काडिया कारेस्ट साथी असो शकता हार्ट फेलियर मदे जावेला अपले रुदायच से मेन काम काहसते कि अपले सर्वाश शर्याला ऑक्सीजन और नूट्रीशन वेहस्टित पूरा उठा करने पन कई कारणा मोडे जावेला रुदायची ही क्षमता कमी होते त配ल आपन यता पिशेंटला हण फेलियर असरो आणि हे यूजवली संभून कसा गैचे कि अखाला पिशेंटला हार्ट फेलियर है तो यला श्रम केल हरती धाप लागने अती ठकवा धानावने पायावरती चहरावरती क्यों पोटावरती सूज येडे अशा प्रकार चे दर तकरारी होतास्तिल तो तेला हाट फिलर ची शक्यता आसू शकते हाट फिलर से है डाग्नोसीस यूज्वली क्लीनिकल सिंटम स्वेतरिक ता कई रक्त तपस असता तुदार अनरता बीन पी नावाची एक रक्ततली तपस नी असते तसाच रुदाय चे इमेजिंग मजे टूडी को नावाची टेस्ट असते चमादे रुदाय चे सोनोग्राफी करून रुदाय चे कारेक्शमत वगितली जाते तो आशा तपसने यान मनना हाट फेलि असते तुदाय चे शंका करस दूर जाले चे तील आशा जाए तर तामदे रुपचाराचा स्वरुपनेंका कसा यानि रुदान ना ताशा पाईदा कसा होतों प्रिवेंट्टु ट्रीक्मेंट मदे एकादी प्रोसियर जाली असेल किवा नसेल जाली तन्ना जिकाई आउशद चालू ठेवना गरजेचा है उदारना अर्त रत पात्रा ठेवाईचे आउशदा, कोलेस्ट्रोल कंट्रोल मरे ठेवाईचे आउशदा, डायबेटेस आसन असून, तया वड़ेला तयोडे जिकाई ब्लोकेजेस अस्तिल, तयोडे स्फक्त ट्रीट कानाचे प्रेत्न गरतो, तेचा अर्त आसन है कि या ट्रीटमेंट नी भविशतले ब्लोकेजेस उनार नाई, चो भविशतले ब्लोकेजेस इदर अपलेला टाडायेचे अस्त तयोडे सुद्धा एखाया चा रुदैरोगा साथी काने बुठारू शक्ता, तयोडेची मानेजमेंट करनाई फार गरजेचा है, तरसाच अल्टरनेटव ट्रीटमेंट मदे ECP कि या एसेटी मनना पन एंवर्मेंटल पोलुशन जरा पन ट्रीट करू शक्तलो, कि या नव कन्वेंशनल ब्लेड टेस्ट मदे ब्लेड शुगर, ब्लेड कोलेस्टरॉल, एखाड़ेच सा ब्लेड प्रेशर है बेसिक पारामेटर जालेत, पन्टावे तरिक्ता, पेशेंट साई ECG, 2D को, तसस 2D को मदे एक आडवांस सॉफ्वेर बेस्टे सस्टे तला, ग्लोबल ल पेशेंट ला बरव अटता है कि वहां थे ब्लोकेज दूर जालेत कि नहीं, यह बगयाला इंजोग्राफिस कराएला पाई जासा नहीं, तर अशा बराच्छा नॉन इंवेसिव टेस्ट साहेद, जावरना अपन पेशेंट सा पुर्वी चा तरास और ट्रीटमेंट नंतर स आद उन गोश्टी कि आट टेस्ट नन प्री और पोस्ट टेस्ट दर अपन पेशेंट न फॉलमां शाक्तों कि पेशेंटं ला खरो कर बेनिफित होता है कि वहां थेमार्कर्स तरीटमेंट साहें, आणि ट्रीटमेंट आंब नंतर सिपहर नुचाहन शोग्तों, मैडम है उ प्रतिबंदात्मक उपचार पद्धति क्यों परियाई उपचार पद्धति मुणा आपन बगतो यह चामधे ही बाहियता स्टेटमेंट्स आहे यह नॉन इन्वेजिव टेकनिक्स आहे तरह में तासा ही तासा साइड इफेक्ट हा ऐसाच कूप कम निगलीजिबल अचाहे पर ग्रया पारामेटर सा वेड़ो वेड़ी जहात आमीं मॉनेटर करतो शिवा टूड़ी इको वारमवर आपन केला जातो एस्पेशली हार्ट फेल्योर पेशेंट्स आटी यहां कूप सांगला पद्धतिने बेनिफिट होता ना दिसतो त्यामें तसे बगाला गेला तरह कही प्रेगनंसी यहां थोड़ा से विशेशकार जी यहां ट्रीट्मेंट ची यहां लागते पूरुन ताहां नौन इन्वेजिव टेकनिक्स असले में भाहियता ट्रीट्मेंट असले में तेचे साइड इफेक्ट्स आज सच काई नहीं फक्त दोन गोश्टी मत्रामी प्रेश अधन में यहां सांगीत लागी तेचे साइड इफेक्ट्स जरीन असले तरी यहां मदे कुठला पेशन ना कुठली ट्रीट्मेंट देना हे पार मातवा चासता तो उधार नार्था एकारेच्चे किड्नी चा फंशन एसी ट्रीट्मेंट असता ना मॉनिटर करना फार गर एकार चे किड्नी चा प्रॉलेम असल क्यों क्रियाट निन ना चा ब्लड रिपोर्ट अपन करतो किड्नी चा फंशन साथी तो जर खराब असल तर अपलेला एसीटी ची ट्रीक्मेंट संबलून देवी लगते कि वहां बंदठ है वही लगते तस एसीपी चा ट्रीक्मेंट म अधे रक्ताची गुठडी कुठली नसेला पाईए करन या ट्रीक्मेंट चा धक्यानी काई वेस या रक्ताची गुठडी रुदयातना सुटून में दुकड़े गेला ता पारलेसिस्ता जाटका ही हो शक्तो तामोले हे ट्रीक्मेंट चे साइड एफेक्ट नसुन अपन पेशेंट वेस्ति चिलेट केला तर डिफेरेंटली तेचे अपाय होनार नाई तामोले प्रत्यक्त ट्रीक्मेंट कुठला पेशेंट में वेस्तिर पेशेंट चूज केला तर तेचे साइड एफेक्ट अल्मोस्ट नाई सेजाए सर जया पन वाइद्यक उप्चार मनतो मंजेस मॉडन मेडिसीन तर या उप्चारान ना हे कासे काई पूरक ठरता थे उप्चार या पद्ध तिला आणि या उप्चारान अंतर रुग्णांची पुरुण आउश्यद बंद करता है ता कुठलाई उप्चारान अंतर आउश्यद पुरुण पणे बंद होत नाईत एखादाला रुदायसा आजार जाला नंतर कई बेसिक आउश्यद मगाशीद सापन मंदलकी रक्तपात्र थेवाई चे आउश्यद डायबिटेज, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रोल कंट्रोल बाइपास नी एक्जिस्टिंग ब्लोक्स अपन ट्रीट करू शकतो, पन अल्टरनेटिव ट्रीक्मेंट्स नी ब्लोकेज विर्गणून जातात कि वा नाईसे होता तसा नहीं, ता ता ब्लोकेज चा आजू बजू नी नाचुरल बादिक केस वाईना तयारून, ता करता, जी गाइडलाइन डिरेक्टेड चार प्रकर चे आउशदा लगतात, जलापन फोर पिलर्स अफ मेडिकल मैनेजमेंट मन्टो, ही आउशदा पुडे भविशात कायम सो रूपी सालू ठेवाल लगतात, पनमा या अल्टरनेटिव ट्रीक्मेंट के वा एंजो प्लस्त अल्टरनेटिव ट्रीक्मेंट सा फायदा होतो, जो अमी असा ही पेशेंट वईतले की जन्ना हाट ट्रांस्प्रांट चालिस्ट वरती पोस के लेलाए, पन फॉर्चुनेटली वेस्तिर गाइडलाइन डिरेक्टेड आउशदा आणी अल्टरनेटिव ठेरपी चा मदतीनी अशा पेशेंट्स ना सुद्धा मी अट्रांस्प्रांट चालिस्ट वरना बायर काड़ू शकला होतो, जन्सा जीवन चालिस अंगली ठेवला मुले, तन्सा देनन दिन अक्टिविटेज बरापे की सुदार लाए, तन्ना रूटिन कामा करने शक्या ना होते, ते वेस्ति प्रिवेंशन स्राटेजिस फोलो के लाए, तर हाट फिलेर चा पेशेंट्स चा क्वालिटी ओफ लाइफ डेफिनेटली सुदारूशक। पुन्हा अंजायना डेवलप होतो हो, पुन्हा ब्लोकेजस होता है, कि वहां काई डाइबेटिक कॉंपलिकेशन से गरे होता है, तो जसा मी पहिलांदा सांगितले कि कारंड मिमांसा कूप मतवाची आहे, जसा एजिंग साहें, ता एजिंग कंट्रोल करना कसा गरजेचा ताइचा बातामी गाइडलान्स देतू, पन जीवन शायलीतला अमुलागर बदल हाँ खूप फाइदाचा ठरतो है, जसा फॉर एग्जांपल सांगते, कि आलेला रुगणांचा आहारा चा पध्धती कूप वेगला पध्धती ने सांगितलाता, जसा डाइबेटिक पेश सब्सक्राइबेशन हे कॉमन रहता है, जो आइशी पंचेशी टक्के पेशन हे काडेक पेशन हे कॉंस्टिपेशन ची इस्ट्रीग हुनेता, कि जैचा मुले जर कॉंस्टिपेशन नाही ट्रीड जाला तो ताइचा हार्ट अटेक्स प्रमाण ही वाडू शकतो, आशा कंसे सब्सक्राइबेशन चाहला नंतर, कि रुधाय विकार हो उन्या, से दोन प्रकार चे प्रोग्राम्स आसता, आणि रुगणा तशा पद्धती नहीं हे तासता, तो एग्जाक्ली तुम्हाल हार्ट अटेक्स आला नंतर, तुम्हाला प्रती बंधात पक्मनों तुम्हाला को प्रोग्राम मदें हे लजात, तीसरी महत्वाची गोष्ट असते पर एक्जामपल की व्यसनन पसुन लाम रा, असा नुसता व्यसनन पसुन लाम रा सामनन, आणि एक्जेकली ताच्छा बदल्धल अवेर्नेस तेना देन, ह्या गोष्टी महत्वाचा रातात, सग्यात म अब्रवाट प्रफिशन नियुक्त लेट नाखिता चछन चीह इंफ्लमेटरी चेंजल होता इन्फलमेशनल पुना नियुक्त भूंब्र ब्लॉक्टेशन चाहिए पुरेशि जोब गेहना किपत महतवाच आए कि वा जर समझा तैचा नुसर ताना काई ट्रांक्विलाइजर शी गरे गरज आहे का तान अंतर चा घटा कस तो पाणाचा प्रमाण जीवन शेली इतले बदल सांगते कि जासा कीलेशन सा आमी काम करतो पन जगात सगया स्रेश्ट कीलेशन सा काम करना रो कोण है तो तुमसा पाणी फाना सा प्रमाण व्यवस्ते ठेऊना गरजेचा आहे एगजेकली काडियक फेल्यार पेशंट्स आले तानंचा मदे पाणा जेजर प्रमाण किती पाईज़े प्रेवन्ट tsumma treatment घेता पाणा सा प्रमाण अंगरे तुमसा शेडूल कासा है तुमी कुठल काम करता त पाणी बाडी जर्ट तुम्ची डिहाइड्रेट रहे लिए तुम्चे बीपी सुधा कमी जासता पद्धती ने उशकतो बाडी डिहाइड्रेट जली तह ब्लड विसकोसिटी वाड़ते गुठड़ा होता तानि तैचा में सुधा हाट अटक यह उशकतो तो यह सग्रया कशी मेंटेन कराला पाईजे त्याब अपती तावेर ने स्कूप दिला जातो आणि या बदलान अंतर रुग्णा चा रुधाया चा स्वास्था मदे पन चांगले बदल जालेला दिशतो असकाल व्यसनान मदे फक्त सिगरेट तंबाकू दारू यहोड़स नसोन मोबाईल व्यसनान वरती सुद्धा लक्षर देना त्योड़ गरजेचा है यह डीटल अनी शोशल मीडियाचा इतका अडिक्षान अता एस्पेशली लान बयामादे खुत चाले ताव अशा व्यसनान शुद्धा डिसिप्लीन लवना पार गरजेचा है त्या बदल शुद्धा यह मदे माईते दिले जाते। कड़ अबेसिटी आली वजन नियंतर ठेवन अपन गरजेचा है ताचा सथी डाइटरी फूद हैबिट्स काई चेंज करेचा। अबेसिटी आपने गेला दाहा वर्शन पास पुना प्रिवेंटिव काडिलोजी सेंटर शी असोसियेट आहात तर या उप्चरन सा कोणकोंत रुगणन ना फाइदा जाला है काई सांगल या बाबत दसा एंजो प्लास्तिक योँआ बाइपास नंतर संबर तक ये लोकाना ब पुर्वी काई जे काई रिसर्च जाले त्यामादे डाइबेटिक पेशेंट्स मों ना अल्टरनेटिव ट्रीटमेंट सा जास्ति फाइदा होता ना देशतो तसच एकार्याची रक्तवाईने खुब बारिक असेल कि वा खुब जास्ति क्याल्सिफाइड असेल जिकडे श रुधय रोग व्यत्ती रिक्त है कुटल्या व्याधिन वर उप्यूगता है यह ट्रीटमेंट मुणात त्स रुधय रोग हां मेटाबोलिक डिसॉर्डरस मदे अनारा हाजार है मेटाबोलिक डिसॉर्डरस मंजे चया पचयाची क्रिया व्यवस्तित न जहल्या मुड़े जे काई फ्री राडिकल शर्रात तैयार होता है कि जे संदस वाटे लगवी वाटे कि मां घहमा वाटे शर्राचा बाय टाकून लेना गरजे चासता और एक्जाक्ली ही जे महां क्रिया होत नाही तेमां है अजार घडता पन मेटाबोलिक डिसॉर्डरस मंदे सग्यात गोश आणि ताची पन कारण मिमां सा वगितली तर ही चासते कि जाचा मुझे जलापन मेटाबोलिक डिसॉर्डरस मंटो आणि परियाई स्ट्रोक मुझे होनारो पैरलिसिस असेल कि महां सध्या अटो इम्मुन कंडिशन साचकल खुब डवलप हाय लग लेला है मां तैचा मुझ आणिया मध्य सुधा पेशन्ट सांगतात की डॉक्टराज कल विसर भोड़े पना वाडला है ठकवा खुब ये तो जला क्रोनिक फटिक सिंड्रोम असा मी मंटो तो क्रोनिक फटिक सिंड्रोम असेल कि महां सेक्शुल कैपसिटी कम याली एक्टाइल डिस्फंक्शन से बर चली ACT मोन जी ट्रेटमेंट है क्यों HBOT तो यहां ट्रेटमेंट्स कूप चांगला पद्धती ने ताचा फाइदा होता ना दिस्तो मैंजे रुदै-विकार रुदै-विकारावरिल परियाई उपचार आरुग्य विश्यक खुप डिटेल मधे तुमि महीति रिली ही आमाहीति आम्हाला आमचा अचISA काणना क्वुप महत्वपूरुण उणी फाईदा